प्रिय विद्यार्थियों, आज का विषय है धनंजय कृत दश रूपक के आधार पर अर्थोपक्षेपक। अर्थ अर्थात कथावस्तु, उपक्षेपक अर्थात सूचक, सूच्य वस्तु के प्रतिपादन के प्रकार। यह विषय एमए के विद्यार्थियों के लिए उपयोगी होगा। रूपक दृश्य होते हैं, उनका रंगमंच पर अभिनय किया जाता है। किसी नायक के जीवन की समस्त घटनाओं का रूपक में वर्णन नहीं किया जा सकता। इसके अतिरिक्त भारतीय नाट्य परंपरा के अनुसार कुछ घटनाओं का रंगमंच पर अभिनय वर्जित है, जैसे किसी की मृत्यु अथवा वध आदि। रूपक रसाश्रित होते हैं, इसलिए नीरस वस्तु का भी वर्णन नहीं किया जा सकता। इस प्रकार की घटनाओं का अभिनय नहीं किया जाता, किंतु कथा को अविच्छिन्न रखने के लिए इनकी सूचना दी जाती है। इस प्रकार वस्तु कथा सूत्र दो प्रकार का होता है, सूच्य और दृश्य। सूच्य वस्तु नीरस तथा अनुचित अर्थात रंगमंच पर न दिखाने योग्य तथा वर्जित होती है। दृश्य वस्तु रोचक, उदात्त भावनाओं से परिपूर्ण और रस भाव से परिपूर्ण होती है। सूच्य वस्तु के प्रतिपादन के प्रकार अर्थोपक्षेपक कहे जाते हैं। धनंजय ने इसका लक्षण इस प्रकार से दिया है। अर्थोपक्षेपके सूच्यम पंचभी प्रतिपादयेत विष्कम्भ चूलिका अंकास्या अंकावतार प्रवेशकई। सूच्यम पंचभी, सूच्य वस्तु का प्रतिपादन, पंचभी पांच, अर्थोपक्षेपक अर्थोपक्षेपकों के द्वारा प्रतिपादित करना चाहिए। वे अर्थोपक्षेपक हैं विष्कम्भक, चूलिका, अंकास्य, अंकावतार और प्रवेशक।
इसमें प्रथम अर्थोपक्षेपक है विष्कम्भ अर्थात विष्कम्भक। धनंजय ने इसका लक्षण दिया है, वृत्त वर्तिष्यमाणानाम कथांशानाम निदर्शक संक्षेपार्थस्तु विष्कम्भो मध्य पात्र प्रयोजित है। वृत्त नाटक में घटित घटनाओं का, वर्तिष्यमाणानाम भविष्य में होने वाली कथांशानाम कथांशों का, निदर्शक सूचक, संक्षेपार्थस्तु संक्षिप्त अर्थ वाला, मध्य पात्र प्रयोजित मध्यम पात्रों के द्वारा प्रयुक्त जो अर्थोपक्षेपक होता है विष्कम्भो, वह विष्कम्भक कहा जाता है। जिस इतिवृत्त को अंकों में नहीं दिखाया जा सकता है, विष्कम्भक में उसकी सूचना दी जाती है। विष्कम्भक का वर्ण्य विषय संक्षिप्त होता है, विस्तृत विषय को संक्षेप में कहा जाता है। यह भूत भविष्य के कथाभाग को सूचित करके कथा सूत्र को अविच्छिन्न बनाता है। विष्कम्भक अर्थोपक्षेपक में दो पात्र होते हैं। ये दोनों पात्र गौण अथवा अप्रधान होते हैं, किंतु दोनों या एक उच्च कुल के होते हैं। विष्कम्भक नाटक आदि के आरंभ में, प्रथम अंक के आरंभ में प्रयुक्त हो सकता है। इस प्रकार के विष्कम्भक का प्रयोग भवभूति के मालती माधव नाटक में हुआ है। विष्कम्भक दो प्रकार का होता है, शुद्ध तथा मिश्र। शुद्ध विष्कम्भक के सभी पात्र मध्यम श्रेणी के तथा संस्कृत वक्ता होते हैं। मिश्र विष्कम्भक में मध्यम श्रेणी तथा निम्न श्रेणी दोनों प्रकार के पात्र होते हैं तथा प्राकृत भाषा का प्रयोग भी होता है। अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक के चतुर्थ अंक के पूर्व शुद्ध विष विष्कम्भक का प्रयोग हुआ है, जहां कण्व ऋषि का एक शिष्य आकर कहता है कि कण्व लौट आए हैं।
हमारा दूसरा अर्थोपक्षेपक है प्रवेशक। प्रवेशक का लक्षण धनंजय के अनुसार इस प्रकार से दिया गया है। तद्वद एव अनुदात्तोक्त्या नीच पात्र प्रयोजितः प्रवेशो अंकद्वयांतः शेषार्थस्योपसूचके। तद्वत एव उसी प्रकार, अर्थात प्रवेशक भी विश्व विषकंभक की तरह अतीत और भावी कथांशों का सूचक होता है। नीच पात्र प्रयोजित है, नीच पात्रों के द्वारा अनुदात्तोक्त्या अनुदात्त उक्तियों से प्रयुक्त अंक द्वयांत दो अंकों के मध्य में स्थित, अंक द्वयांत दो अंकों के मध्य में स्थित शेषार्थस्योपसूचक शेष अप्रदर्शनीय अर्थ का सूचक प्रवेशो प्रवेशक कहा जाता है। प्रवेशक भी विष्कंभक के समान अंकों में न दिखाए जाने योग्य इतिवृत्त का सूचक होता है। वर्ण्य विषय संक्षिप्त होता है। भूत और भविष्य के कथा भाग को सूचित करके कथा सूत्र को अविच्छिन्न बनाता है। विष्कंभक में तो मुख्यतः संस्कृत भाषा का प्रयोग होता है, किंतु प्रवेशक में अधम श्रेणी के पात्र प्राकृत भाषा बोलते हैं। प्रवेशक का प्रयोग नाटक के आरंभ में नहीं होता है। वह सदैव दो अंकों के मध्य में प्रयुक्त होता है। कालिदास के अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक के षष्ठ अंक के पूर्व प्रवेशक का प्रयोग हुआ है। तीसरा अर्थोपक्षेपक है चूलिका। अंतर्जवनिका संस्थई चूलिकार्थस्य सूचना, अर्थस्य सूचना, जहां अर्थ अर्थात कथा वस्तु की सूचना जवनिका संस्थई जवनिका के अंदर स्थित पात्रों के द्वारा दी जाती है, वहां पर चूलिका चूलिका अर्थोपक्षेपक होता है।
जहाँ अर्थ अर्थात कथावस्तु की सूचना जवनिका के अंदर स्थित पात्रों के द्वारा दी जाती है, वहाँ चूलिका अर्थोपक्षेपक होता है। नेपथ्य में स्थित पात्र के द्वारा सूच्य अर्थ की सूचना देना चूलिका है। उत्तर रामचरित नाटक के द्वितीय अंक के प्रारंभ में नेपथ्य में स्वागतम तपोधनाया, तपस्विनी का स्वागत है। इसके पश्चात तपस्विनी आत्रेयी प्रवेश करती है। यहाँ पर नेपथ्य पात्र वासंती के द्वारा आत्रेयी के आगमन की सूचना दी गई है। इस कारण से यहाँ पर चूलिका नामक अर्थोपक्षेपक है। चतुर्थ अर्थोपक्षेपक है अंकास्य। अंकांत पात्रैकास्यम छिन्नांकस्यार्थ सूचनात्। अंकांत अंक के अंत में आने वाले पात्रई पात्रों के द्वारा छिन्नांकस्य असंबद्ध अग्रिम अंक के अर्थ सूचनात्, अर्थ की वस्तु की सूचना देने के कारण अंकास्यम यह अंकास्य कहा जाता है। अंक के अंत में आने वाला पात्र अंक पात्र होता है। उसके द्वारा पूर्व अंक से असंबद्ध अग्रिम अंक के प्रारंभिक अर्थ की सूचना देना और उस सूचना का आश्रय लेकर अग्रिम अंक का प्रारंभ होता है, वह अंकास्य कहा जाता है। उदाहरण, उदाहरणार्थ महावीर चरित नाटक के द्वितीय अंक के अंत में सुमंत्र प्रवेश करके कहते हैं, आदरणीय वशिष्ठ और विश्वामित्र आप सबको परशुराम सहित बुला रहे हैं। वशिष्ठ और विश्वामित्र पूछते हैं, वे कहाँ हैं? सुमंत्र महाराज दशरथ के पास। वशिष्ठ और विश्वामित्र कहते हैं कि उनके अनुरोध से हम वहीं चलते हैं। तो इस प्रकार से अंक की समाप्ति होने पर अग्रिम अंक के आरंभ में बैठे हुए वशिष्ठ और विश्वामित्र परशुराम प्रवेश करते हैं।
यहाँ द्वितीय अंक के अंत में प्रविष्ट होने वाले पात्र सुमंत्र के द्वारा शतानंद और जनक की कथा के समाप्त होने पर अग्रिम तृतीय अंक के प्रारंभिक अर्थ वशिष्ठ, विश्वामित्र आदि के संवाद की सूचना दी गई है। इसलिए यहाँ पर अंकास्य अर्थोपक्षेपक है। पांचवा अर्थोपक्षेपक है अंकावतार। अंकावतार का लक्षण धनंजय ने इस प्रकार से दिया है। अंकावतारस्त्वंकान्ते पातो अंकस्य विभागते एभि संसूचयेत् सूच्यम दृश्य अंकै प्रदर्शयेत्। अंकांते जहां पूर्व अंक का अंत हो जाने पर पातो अंकस्य विभागते अग्रिम अंक अविच्छिन्न रूप से अवतरित हो जाता है। अंकांते जहां पूर्व अंक का अंत हो जाने पर पातो अंकस्य विभागते अग्रिम अंक आगे आने वाला अंक अविच्छिन्न रूप से अवतरित हो जाता है। अंकावतार वह अंकावतार अर्थोपक्षेपक होता है। अंकावतार में जहां पूर्व अंक में प्रविष्ट पात्र के द्वारा सूचित किया गया पूर्व अंक की कथा का विच्छेद किए बिना अग्रिम अंक आगे आने वाला अंक अवतरित हो जाता है। विष्कंभक और प्रवेशक का प्रयोग नहीं होता है, वह अंकावतार अर्थोपक्षेपक होता है। अंकावतार में पहले अंक के पात्र पूर्व अंक के अर्थ को विच्छिन्न किए बिना दूसरे अंक में आ जाते हैं। मालविकाग्निमित्र के प्रथम अंक की कथा का विच्छेद किए बिना ही द्वितीय अंक अवतरित होता है। इस कारण से वहां अंकावतार नामक अर्थोपक्षेपक है।
नाट्य दर्पणकार का कथन है, जहाँ बहुत अधिक अर्थ सूचित करना होता है, वहाँ विष्कम्भक और प्रवेशक का प्रयोग किया जाता है। उससे अल्प अर्थ यदि सूचनीय हो तो अंकास्य का, अल्पतर अर्थ हो तो चूलिका का तथा अल्पतम अर्थ हो तो अंकावतार का प्रयोग किया जाता है। अंकास्य और अंकावतार दोनों अंक के अंतर्गत रहते हैं। विष्कम्भक तथा प्रवेशक अंक से बाहर होते हैं। चूलिका यथावसर अंक के अंदर या बाहर हो सकती है। इस प्रकार इन उपर्युक्त अर्थोपक्षेपकों के द्वारा सूचित करने योग्य वस्तु को सूचित करना चाहिए और रंगमंच पर दिखाने योग्य वस्तु को अंकों में दिखाना चाहिए।